लेबनान का हिजबुल्ला इजराईल के लिए एस्तित्प का खत्रा बन चुका है गाजा युद्ध के बाद से हिजबुला तेलवीब पर इतना हावी हो जाएगा ये खुद इसराईल ने नहीं सोचा था पिछले कई महीनों में हिजबुल्ला की सैने ताकत में चोतरफा इजाफा हुआ है और यही वज़य है कि वो लगातार उत्तरी इजराल पर बेताहाशा हमले कर रहा है वहीं इजराली से ना दो मोर्चों पर हालात काबू करने में पूरी तरह से नाकाम रही गाजा में जहां ह हमास दुबारा से अपने पैर पसार रहा है वहीं उत्री बॉर्डर पर हिजबुल्ला अपने हमलों से आईडियाफ को दहला रखा है अब हिजबुल्ला ने आईडियाफ के ओपर दो बहुत बड़े हमले की हैं एक हमला अल बैयादा में आधी रात को करीब एक बजे हुआ जिसमें हिजबुल्ला ने इसरायली सैनिकों पर जम कर बंबारी की वहीं दूसरा हमला अल मलकिया साइट पर हुआ यहां हिजबुल्ला ने आईडियाफ के ओपर भारी गोला बारूद दागा इसके लावा मैज़ूआ सेटल्मेंट पर भी हिजबुल्ला ने रौकितों का जब्था फायर किया दोपहर में करीब एक बचकर बीस मिनट पर हिजबुल्ला ने एन याकोफ सेटलमेंट पर कई रौकित फायर किये और इसके बाद अल-अबबाद मिलिटरी सैट पर हिजबुल्ला ने तावड़तोड गोला बारूद फायर किया हिजबुला का कहना है कि इस हमले में IDF को भारी नुकसान हुआ है हिजबुला के मुताबिक उसने शीबा फार्म्स में जबडीन और अल रमाथा साइट पर कई राउंड रॉकेट फायर किया है और इससे ठीक एक घंटा बाद हिजबुला ने अबू दजाज हाइट्स पर भी एक बड़े रॉकेट हमले का दावा किया हिजबुला का कहना है कि उसने बेरिया बैरेक्स पर नॉर्धन कमांड के प्रमुक एर डिफेंस मिसाइल बेस पर हमला किया है हिजबुला ने दावा किया कि उसने यहाँ पर IDF के उपर कत्यूशा रॉकेट्स का एक जथा दाग दिया वहीं इसराइली मीडिया ने खबर दी है कि सफाद में कई धमाके सुने गए हैं और जिस अलाके में यह धमाके हुए वहाँ पर पचास हजार सेटलर्स रहते हैं जो अब सुरक्षित शेल्टर ढूंड रहे हैं इसराइली मीडिया का यह भी कहना है कि सफाद में हुए धमाकों की वज़े से आग लग गई वहीं दूसरी तरफ इस हमले का एक वीडियो भी वारल हुआ है इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि लेबनान की तरफ से रात के अंधेरे में कई रॉकेट्स फायर हो रहे हैं और इसराइल का यह डिफेंस सिस्टम इन्हें इंटरसेप्ट कर रहा है आपको बता दे कि इस अटेक से पहले आईडियो ने दक्षणी लेबनान के अल नकौरा में एक ड्रोन स्ट्राइक की थी जिसमें लेबनान के दो लड़ा के मारे गए थे यह दोनों ही मोटरसाइकल पर सवार होकर जा रहे थे तब ही आईडियो अफ का एक ड्रोन इनके उपर आकर फट गया